मुरादाबाद में मजोला के ट्रांस्पोर्ट नगर में एक यूवक की गला काट कर हत्या करती गई जिससे शेत्र में संसनी फैल गई है मामला थाना मजोला के आजात नगर का है जहां पर एक यूवक चाय की दुकान चलाता था और उसी से अपने परिवार का भरन पोशन करता था मृतक के भाई के अनुसार शाम वह अपने भाई को चाय की दुकान पर छोड़ कर अपने घर पर चले गए थे रातरी में किसी वक्त कुछ अग्यात हत्यारों दुआरा उनके भाई की गला काट कर हत्या कर दी गई सुबह जब वह दुकान पर पहुँची तो वहाँ पर भाई की गला काटी लाश पड़ी थी पास ही एक चाकू भी पड़ा था गले से पैसे गायब थे और मिर्तक का मुबाइल भी पास में नहीं था पिड़ी द्वारा घटना की रिपोर्ट थाना मजोला में दर्ज कराई गई है मोके पर पहुची मजोला पुलिस द्वारा शव को कबजे में लेकर मामले की जांच शुरू कर दी गई है पुलिस अधिक्षक नगर अमित कुमार आनंद ने बताया कि हत्या का कारण क्या है इस बिंदू पर जांच की जा रही है पुलिस द्वारा मामले को संग्यान में ले लिया गया है जल्द ही अभियुक्तो को गिरफतार कर मामले का खुलासा किया चाएगा मुरादाबास समधाता बाजी दली की रिपोर्ट लूट मार के नहीं आया थे लूट मार करके उठेंगे तो इसी पीच में उनका घर्दन काटी गई है कौन-कौन लोग तो जानते हैं पता तो दिये खेर आप जिन पशाके उनका नाम दिखवाती है मैंने पुलिस आई थे हमें पुलिस का इतनु ही विए दूब्ला करते हैं थे वे छुरी पड़ी वी था उनका चाहिव गरदन काटी गए थी किसा वी चीना जप्टी का के तो रहुं कृतो रहुं जब उठेहूं इनके आप खुली होगी तो इस वेज़ वंकी निवशत करते हैं कि इस हमारी तो अच्छा लूट करने को दिश्टा है तो फॉन बहे है मेरे मेरा भी फॉन तॉन के बाद जिसर्ट थाना मजवरा जेटर में घत्या का मामला पिरकाश में आया है किस तरीके से चार्च परदाल की जा रही था यह थाना मजवरा में टांस्पोर्ट नगर में एक व्यक्ति की सुबह विजट उने की सूच लाई वो उसका चाई की दुकान है उसे एरिया में और घरवादों के बताए कि करलूर का किनी लोगों से जगड़ा भी हुआ था तो उस पे भी जांच की जा रही है और मुकदमा सर पोस्टम करा के परिजनों को शक्ते दिया गया रही है पोश्माटर दिया पेजा गया ज़टी कर भाद परिजनों को बिदिया जबी बांक्वेट्स लाए हैं इंक्रिडिबल मारिज पलेस राजगराना और फिनस्ट बांक्वेट अल जोती गार्दन वोल्ड-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning, a perfect venue for wedding, launching and parties, Rajgarana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise.